नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकिता पाल ब्योडिंगे शुरुआत करते हैं भारती रिजर्व बैंक के गवर्नर शुक्तिकान दास ने वितिये वर्ष 2024 की पहली मौद्रिक नीती के घोशना की है 2024 के वाग्टविक GDP व्रद्धी 7% रहने का अनुमान भी जताया है आपको वद्धुक नीति की घोषना भी की गई है दरभ रसल आपको वद्धुक वद्धुक वद्धी 7% रहने का अनुमान भी जताया है और साथ ही रेपो रेट में कोई भिवदलाब नहीं किये गए तो बढ़ते आगे कॉंग्रिस देता परगर्ट सिंग ने भी आमादवी पार्टी पर बयान देते हुए कहा कि एक तरफ बाबा साहिब अमेटकर की फोटो और दूसरी और शहीद भगर्ट सिंग की फोटो आमादवी पार्टी ने देश के लिए अपनी जान खुर्बान करने वाले महान शहीदों का अपमान किया है साथ उन्हों ने ये भी कहा कि इस बूरे कदम की जितनी भी निंदा की जाए उतनी कम है आपको बदाते चलें कि सुनीता केश्जिवाल का संदेश देते हुए बीच में जो पीछे का बैक्राउंड था उसको लेकर अब विवाद भी चुड़ गया है दरसल परकर सिंग ने आप पर वाद किया और कहा कि शहीदों के अपमान का आरोब भी लगाया है उन्होंने कहा कि धितनी निंदा की जाए उतनी काम है संद बाबा सेवा सिंग ने आपको बदाते चले कि गुरुद्वारा श्री दर्बार साहिव में संद बाबा सेवा के तीसे चरण की शुरुवात की है मेरा अन्रोध है कि संगते इसी प्रकार इस महाकुम में चड़बर कर आपको अदर चले के गुरू घर के भवनों की सेवा में योगदान देती हैं गुरू घर की खुशियां राप्त करती है ये अज प्राज प्राज पराज पराज पूंची है ने अज लग और शुट्वा स्गतान के दिया मुत आरगरू प्यारे मैंजद साफ हो पंच पंच आये तेर रावीं ती करके थे आज जोती हुट ती जिन्न्त सोना लग चुको वास्वत कारने बाकि होर कुटाई तो ड़ पिशला लगा हों तक जारा बारा के लोग देड़ा हूँ गुलू का भी सिवा लग चुकिया खबर मुकसर से है जहां पर पीर की दरगाहा पर मातर तेकर चोटा हाथि से लोट रह थे तब ही पंजगेन गाउं के पास सामने से हारे तेज रफटार ट्राले ने टकर मार दे जिसमें से पाँच लोगों की मौके पर मौत हो गई है प्रेश कमार जी की बना दिते हैं अधिया सी आरे सी अगोई आप दी साहड़ी तो आरे सी गई अजी आप दी साहड़ते अगों सी जट्राला देखे आजी रोख चुके सी गई अजी यह सोटे हाथ ठीटे सी गई सानू के अरीजर ट्राले ने फेट अमारी चाक के साधी दो में पासे खेड़ते जी अगला पासाद अगारता पिसला अगार इदे वेचे साधी पांजी आन्यानी मौत हो चुक्की आई एक मेरी वैफ दी दो मेरे यार दोस्ची एक ड्राइवल दी इस मांजी आने इस तक सो म करीब एक डेड़ विजे दा समांसी पेंड मराड कला मेरा पेंड मराड कला उत्थों दे चौदा पंद्रें पंद्रा आदमी औरतां बच्चे पीर नगाहे वाला इड़ा बाबान अगाहे अले देरा उत्थों जाके आ रहे सी रस्ते दे वेच्च पंजिगनाई हाथ कर दो लेड़ीजा तो वहीं बेसी अमार मॉडल स्कूल में फीस बढ़ोत्री के विरोध में स्कूल में पढ़ने वाले चात्रों के अधिभावक विरोध प्रशन कर रहे हैं इस मौके पर चात्रों के अधिभावकों ने कहा कि स्कूल की और स्कूल में एक ही दुकान से किताबे खरीदने वाले चात्रों के अधिभावकों का कहना है कि दुकानदार अपने हिसाब से रेट वसूलता है और इस समन में हलका विधायक गुरपीत ने आश्वातन दिया कि इस समस्या का समधहन किया जाएगा और गोगी का ये भी कहना है कि स्कूल प्रबंधन से बात की गई है वो अभी भावकों के साथ में जाकर इस समस्या का समधहन करेंगे आपको बजाते चलें कि स्कूल में फीस बढ़हुतरी का मामला सामने आया जहां पर इस्कूल की फीस और साथ ही फिक्स्ट स्टेशनेरी शॉप में जाकर समान खरीदना इस्कूल की बुक्स खरीदने को लेकर पुले इस्कूल परशासन पर मनमानी का आरूप भी लगाया सब्सक्राइब इस साल स्कूल ने बिल्कुल अंजेनुएन फीस वदाई है जो कि लास्ट येर 14,000 सी ते इस साल LKG दी फीस 19,000 कर देती गही है नर्स्री दी भी लास्ट येर फीस नेर अबाउट 34,000 सी ते इस साल 42,000 किती गही है जो कि बिल्कुल अंजेस्टिस अंजेसे पेरेंट्स ते नाल सानु कोई जस्टिफिकेशन नहीं दिती गही कि इन्नी फीस किसली वदाई सिरफ रेनोवेशन दे एसी रूम्स दे नाम ते इन्नी फीस हाइक करना बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है पेरेंट्स किते जान इन्नी फीस कितो बेगरन देखो ए प्रक्रीवत सारे पंजाबी समस्या प्राइबेट स्कूल नहीं बड़ा मतलब आतिशक्ती हुई है प्रियापी दिश कहागा वी अपनी यहां मन मार प्रक्राइब लेकर मार्पीट का मामला सामना आया प्लिस की माने तो मकान के विवाद को प्रक्राइब लेकर दो पक्षों ने एक दूसरे पर एद पत्थरों से हमला किया है मार्पीट में दोनों परिवार के तीन लोग घायल हो गए हैं घायलों को अस्पताल में आज लगातार जारी है पोलिस ने मामला दर्च कर लिया है और मामली की जाच में जुड़ गई है पेढ़ा प्राप रॉलाइसी दैडी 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 का वेक्या बनाया अपी इस कुछ अमदार जिरी विन देशोरे ने तेड़ा मुदा परामान सेगाशी उचे वह ने बालो आवडे उपुश किता है। बाकि इन्हें आज मैंन वुजूरी कारते हैं आवदा मगान वो भ्रा किता है। अगरी उने मांदुलारे मुगे में लाएने किता है। वोशार चवई नो एंदिशुरी मरा ने के तोना संग पुत्राव दार सेंग पर्लुंतर सेंग पुत्राव दार सेंग करते हैं। आपस विश्च पार्दे मिनी वालू लेके चगड़ावायाती। जो तोनो चांदे चरब देवेचे। सुकवीर सिंग बादल फतेगर साही पहुचे जहां उन्होंने पंजाब बचाव यात्रा शुरू की और इस दौरान उन्होंने सभी को दिल्ली की पार्टियों को छोड़कर छेत्रिये पार्टी से जुरने की बात कही है। और साथ ही इस यात्रा के दौरान एक व्यक्ती ने सुकवीर सिंग बादल से सवाल किया मगर बादल बिना काफिला रोके चले गए। आपको जाते चलेगी सुकवीर सिंग बादल ने पंजाब बचाव यात्रा की जो शुरुवात है वहाँ पर हो गई है और साथ ही छेत्री पार्टियों से जुड़ने की यहाँ पर बात भी कही गई है। बादल जे जोग्यों से जाएज। इंवारी सब्सक्ती मीड़िश्या इंवाब दिए प्रषेस्ट जिए जाएजवाबने काम्यों से इंवारी सिंग्हिरे के समयवी खेंप्राद है। इस तरह है तरह साधना दिश्चूश हर साला दिए जिसे अधालत में पेश कर रिमांड हासिल कर कड़ी पूस्ताज की जाएगी मिले जानकारी के अनुसार एसाई गुर्दी सिंग हनुमानगर रोट पर राधा स्वामी डेरे के निकट गस्त कर रहे हैं और इसी दुरान उन्होंने सामने से ही आ रहे एक व्यक्ति को श्रक की अधार पर रोक कर तलाश ली तो उसके पास से एक किलो अफीम बरामत की गई पकड़े गए व्यक्ति की पहचान उब्देश सिंग के रूप में हुई है पूलिस की खिराब NDPS की धारा अथारा 685 के तहत मामला दर्ज किया गया है और पूलिस ने एक किलो की अफीम बरामत की है और साथ ही एक व्यक्ति को भी पकड़ा है पूलिस ने रख दोई पोस्ति सकताई जदा वदाई होई है ते ए मुंदा प्रेश किमार जड़ा है ज़ा एक डेने दिरहन वाला है ज़ा यह नुवार ज़िस ही प्रेश कर रहे हैं ज़ावत के ज़िचे आगे उन्होंने कहा कि दिल्ली के सियम अर्विन केजरिवाल को जेल में बंद करके केजरिवाल को ड़ा नहीं सकते उन्होंने आगे ये भी कहा कि मैं प्रधान मंत्रे से बिंती करता हूँ कि लोगों को CBI और ED जैसी एजंसियों के साथ में मत ड़ाओ आज मीटिंग थी वॉलेंटियर्स की थी सारे विधायक गड़ा आये थे यहां पर पार्शन भी आये थे चुनाव की तैयारियों के संबंद में ही था और एक चीज जैसे केजरिवाल साथ को इन्होंने गिरिफतार किया है इनको ये लगा कि केजरिवाल जी को गिरिफतार करके ये पार्टी को तोड़ देंगे भारती जनता पार्टी को ये नहीं मालूम है कि असली उदगम पंजाब है और जो पंजाब वीरों की धर्ती रही है यहाँ पर ऐसे कोई धंकी देके डरा के जेल में डालके अगर पंजाब के लोगों को कोई तोड सके ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ है सियम अर्विन केरजिवाल की गिरबतारी को लेकर आए दिन कोई ना कोई मुद्दा सामने आ रहा है और केरजिवाल सुर्ख्यों में रह रहे हैं लेकिन इन दिनों सियम अर्विन केरजिवाल की जेल में बंद एक तस्वीर वारल हो रही जिसका विवाद भी खड़ा हो रहा आपको राते चले कि जिस पर कॉंगर्स विधायक का सुखपाल कहरा ने तंच कस्ते हुए कहा कि क्या अर्विन केरजिवाल भारत के अजादी के लिए जेल गए थे या फिर शहिद भगत सिंग की तरह खुद को शहिद कर दिया है या पिर उन्होंने बाबा सहाब अमेटकर की तरह भारत का सम्मिधान बनाया आमादी पार्टी की ओर से की गई ये घटिया हरकत हमारे महापुरुषों की ओर घोर अपमान है उन्होंने सुनीता केरजिवाल से आगरे किया कि वेदागी और भस्त अर्विन केरजिवाल की तस्वीर को तुरंदिवार से हटा दे आपको बताते चलें कि सुकबाल खेरा ने जम कर तंज कसा है और साथ ही उन्होंने आगरे करते हुए कहा कि सुनीता केरजिवाल जी और भिन केरजिवाल की महापुरुषों के साथ लगी हुई तो इस स्वीर को भी हटा दे दरसल केर्जिवाल की तस्वीर पर अब लगातार विरोध के सुवर एक साथ में उट रहे हैं सुपाल खेरा ने भी जम कर तंज कसा है और ये हरकत महापुरुषों का अपमान की बात कही है खबर अमरसर से जहां पर राजसासी विधानसबा चेत्र में सरदार गुर्ष चरण सिंग छीना की नित्वत में उनके आवाज पर हुई बैटक नहीं रैली का रूप ले लिया है उसमें अकाली दल और कॉंग्रेस को छोड़कर करीब सत्तर मौजुदा और पूर्व सरपंच आम आभी पार्टी में शामिल हुए है आपको बताते चलें कि शहद और कॉंग्रेस को पूर्व सरपंचों को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया जहां पर गुर्श अरण सिंग ने नित्रत में बैठक को छीना और बैठक ने रैली का रूप भी ले लिया है और साथ ही आप में कारीकरता शामिल हुए है अधिए दुखदाई करना तंदोवारी पिंड़ा है बता नहीं मुंडे दे मांच किया है तेने जी जी आदा शिदाई ने कदल करता बहुत ही बहुत ही दुखदाई कर दानी उना चाहिए लाकिता के फिलमाद अधिए नालदा पिंड़ा है तो पुच्छे ना ऐसी का आप सोस्काद ना ऐसी के काल भी आवांगे ससकार थे बहुत मरी कबर मांसा से जहां के मेडिकल स्टोर पर बाइक सवार दो अग्याद बदमाशों ने फाइरिंग की है जिसके चलते दैशत का महल बन गया हाला कि किसी की जान का नुकसान नहीं हुआ मगर दो दुकानों का जो हमला है वो किया कि आपको वदाद चले कि दोनों बदमाश मेडिकल पर जा रहे ते जहां पर उनका पिस्टल नहीं चलता है तो वो दूसरी दुकान पर जाकर फाइरिंग करने लगते हैं कि सवाइक तो बजाए सडे मानसा फाड़क दे बिलकुल नाल आश्मनी मेडिक हो जाए उदे सवाइक तो बजाए दोन पर शात्ते बंद्याने फायर करने दी कोशिश किती जो की बदिया चलो इंदे खुश किसमती नहीं हो सक्या उस्तों बाद चितों सी पुलसुरू सु जीदे नाल की खुश किलमती नाल कोई जांगी नक्सान नहीं हो या पर सब्सक्राइब सारे मानसा जिले दे कर दे पैदा मोल है अजना जिड़ा मानसा मेडिकल हाल है इस दे कोई दो मोटर सेगल सुवार जिना दे मूं तक है हुए इसी बिदावट नंबर मोटर सेगल सी इंदे चार फैर करके मोटर से घर्टे तुरे जान दे तकान दे बार जिड़े सीचे लगिया उनह दे फैर कीकते हुए इस देना शीचेया बगएर निक्सान हुगा है इसी तेसी तिन बजन दों पहले हैं उत्ते पहुंच के सी दास्वारा इस बुक के माद्यम से राजसवा सदस्ते संत बलवीर सिंग सीचेवाल से संपर किया और उन्हें अपनी सारी शिकायते बताई जिसके बाद में उनकी घर वाकसे सुनिक्षित की गई और वे 28 मार्च को सुरक्षित अपने घर पहुँच गए हैं पुरा मामिला का पुर्थला से जहांपर ट्रेवल एजेंट ने मुरक्ष भेज दिया था जिसके बाद से स्पेन के बज़ाए उन्हें मुरक को भेज दिया गया अब वो अपने घर वापस लोटाए था 10 महिने के बाद यूवक अपने घर वापस लोटे हैं जिसके बाद परिवार जनों में खुशी की लहर है तो वहीं दूसरे तरफ इस पूरे मामली के जाच की जाएगी कि आखिर ट्रेवल एजेंट स्पेन के बजाए मुरग को कैसे भीजा और साथे दस महिने के बाद यूवक की वापसी हुई है बाबाजी हुणा को बैठे याँ उना गाड़ी बेंती की थी बाबाजी ने मुल्दा मगाया जर साथा तो इस उना को बैठे सी के तो खोना सी काम पर लेट्टिल खोड़ी है बड़े धुख्ती का लगए अगे भी केई बरी आप ऑँ तो इस तरीके ना ड्रेन हो रहा कि जीदे नाल बहुत बड़ी जरी हैं लोट को शॉट हो रही है तो इस तरीके नाजवाने से कोई भी जड़ा है काम वाल उन्हों रुखी ने रहेगी हाव एक दी सोचा कैसी बाहर चल जीए बाहर किन्ने की जान देया ते किन्ने को दे विज़े सक्सस चंडिगर सायूट किसान मोचा के नेता बलबीर सिंगर राजवाल ने प्रस कॉंटर् प्रदर्शन तेज करने की यूचना के तहट 21 माई को पंजाब में एक रैली आयुजित की जाएगी नेता बलबीर सिंगर रजवाल ने कहा कि मंडी में सरकार की सायलो लाए जाएगी और कोई भी प्राइविट लोग सायलो नहीं लाएंगे सरकार ने किसानों के खातों में एक भी पैसा सबसिडी का नहीं दिया है साथी गन्य उत्पादिकों को जो भी मार पड़ी है उसका बड़ा दुख है कि सान आंदूलन में जो भी पिरित परिवार थे उनको कोई भी नौकरी नहीं मिली तो सरकार से अपील है कि पिरित परिवारों को जर्द मुआबजा मिल प्लाइंच ने आगले साल ले चौबी साइलोज होर उते बाद फिर नमेन में आई जान के तेनक साला में सारे पंजाबे साइलोज एद्दा होना नो मंडियां चिकनवार्ड करके जड़ी साड़ी दूनिया दी सबतों बेतरी मंडी दा सिस्टम है साड़ा मार्कीटिंग सिस् किता और अठतरीक भी रैली दा इलान कीता सी बड़ी रैली ऐसी करांगे उदे विच ट्रांस्पोर्टरा ने मजदूरा ने आड़तियां ने सारे ने सनु सपोर्ट करन दा इलान कीता अजिए शुरू हो तो पहना तेहीं चौबीदा जड़ों सीजन शुरू होया सी ते ज पांटल सिद्धे ऐसी किसाना देखाते हैं देवेच पामा इसको पिछे भी सरकार इना दी सी आमादवी पार्टी दी पंजाब सरकार तो पिछले साल जड़ों इना दे आड़ गलवात होई सी रेट देवेच बदा होया सी इछले साल बीर पीर दावादा इना लेकिता सी इना ने जतों फैक्ट्रियां चलियां जेडियां सहकारी मला ने ओते माड़ों नाड़ पाई जान दियां क्योंकि ऊसरकार दिया ज olur लिजिए प्रइवेट मिलाने और शब्सेटी सरकार ने किसाना हुं जड़ा ओर एक जोंती है 200 मिलां पेमिट कर दी आपुरी ऊदे नार फिर सरकार नार नाल पेमेंट पाजन दिया पर एस वार सरकार जेडिया जो पघर के बेठी होई या एक कभीर पहीर पहीर जिरा कसाना देखा पहते हैं देवेच नहीं पाया अगला जिरा बाकी राजिवाल साथ ने दासी जिता थे एकके जिच में एड़ाउन करना जाना एककी नुझे जडी महा पंचायता है उदी जो शोचनल ते आरी है सारे पास से ते इक मैई दिये जी उदी अगली मीटिंग आसी ते त्यारी हैं जी मीटिंग एक को उस तो पहल है सरकार तो भी तुरंट एड़े ते गरदावरी कराके जिड़े भी किसान वीरांदी करनक ठराब होई है उन्हादे जे फॉर्म दे वेचे एड़ करके उन्हानों बंदा मोज़ा दिता जावे क्योंकि अक्सर अनौस हुदा है अक्सर बड़े तरह दे मोज़े अनौस हु पर वो मिल दे निगे उसरफ एक स्टेजी पाशन रह जाए तो एड़ी किते स्टेजी पाशन ना रह जाए एड़े तरांट एक्षिन करना चाहिए थरकार नों ते आना ले दिना दे विचे जिमें उन्हानों फसल दी पेमेंट आउंड दी है नाली होगे जे फॉर्म दे त्याद करके उन्हों बंदी जिड़ी ओधी मौजय और जित्ता जाएं कि महीदी इसी कवड़ी रैली जगराओं चे लखी है जीदे चिसी पाजबादा वरोध करवास्ते पुजाब दे लोकानु सद्दा देना सारे देश दे लोकानु सद्दा देना ओधे विचार करके अस जीदे लीडरा थे ओर डिसाइड करके ना तारीख नो वसी सारे जथे बंदिया नो दमागे ताके ओधे मुताओं के सारे पंजाब बिच बीजे पीदा गरोध हो सके और 21 माई नो जगराओं चेक बहुत वड़ी महां रहली होएगी जीदे चे लखां दी तदार चे किसान और मजदूर जड़ेनेों कठे होंगे ओदे ले ये कमेटी बना जिती गई आगली मीटिंग दा डेट पेर दो संग इकड़ी नो तारीख नो चार मेंबरी कमेटी दे मीटिंग होएगी जीदे पार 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 फ्रास होड़े में इतना ही नमस्कार